हेलो एवरीवन, मैं हूं Dr Varun Sharma और आप देख रहे हैं Ask Health Guru. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आपके खाने पीने यानी कि डाइट में होने वाली कुछ ऐसी 5 बड़ी गलतियों के बारे में जो हो सकता है जाने अनजाने में आप फॉलो कर रहे हो और वो आपके शरीर में बीमारियां भी उत्पन्न कर रही हों और आपकी हेल्थ भी कॉम्प्रोमाइज़ हो रही हो उससे। क्योंकि आयुर्वेद में बोला भी गया है सर्वव्याधि आमाशय उत्थिता, यानी कि जितनी भी बीमारियां हैं उसका मेन जो कॉज है, उसकी जड़ है, वो है आपका पेट, यानी कि आपके खाने पीने का तौर तरीका। और अगर आप चाहते हैं कि इन गलतियों से आप बचें, बचाव चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। तो जो सबसे पहली और मोस्ट कॉमन मिस्टेक है वो खाना खाने के पहले या तुरंत बाद पानी का पीना। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो संभल जाइए, सावधान हो जाइए, क्योंकि क्या होता है जब आपको भूख लगती है तो आपका डाइजेस्टिव फायर इंक्रीज होता है, आपकी पाचक अग्नि इंक्रीज होती है, बढ़ती है। तो अगर सोचिए उसमें आपने पानी डाल दिया तो सारी बुझ जाएगी, तो डाइजेशन कहाँ से होगा। एग्जाम्पल के तौर पे आपने खाना बनाना है, खाना पकाना है, तो आपने गैस के चूल्हे में पानी डाल दिया और खाना जो है पका नहीं, कच्चा रह गया, तो उसमें स्वाद कहाँ से आएगा। सेम सिचुएशन ऐसी होती है कि आपने पानी पी लिया तो वो एंजाइम्स जो सेक्रीट होते हैं वो फ्लश आउट हो जाते हैं, खाना अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है और वो आम दोष उत्पन्न करता है, और यही आम दोष शरीर में टॉक्सिन बनाता है, बीमारियां उत्पन्न करता है। तो क्या बेस्ट है पानी पीने का टाइम? खाना खाने से 45 मिनट्स पहले या फिर खाना खाने के 45 मिनट्स बाद आप पानी पी सकते हैं, या फिर आप खाने के बीच में एक एक घूंट भी पानी ले सकते हैं, लेकिन वो भी गुनगुना पानी। तो ऐसे आप ले सकते हैं पानी खाने के साथ। दूसरी बड़ी मिस्टेक, क्या आप भी अपनी डाइट में ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर में सबसे हैवी ब्रेकफास्ट करते हैं? सुबह सुबह 4 पराठे, भटूरे, छोले, कुलचे, या फिर आप तंदूरी नान खाना पसंद करते हैं, तो सावधान हो जाइए, क्योंकि आयुर्वेद अनुसार ये सबसे बड़ी गलती है। आयुर्वेद में बताया जैसे जैसे सूरज उगता है आपकी डाइजेस्टिव फायर यानी पाचक अग्नि भी इंक्रीज होती है। तो सुबह 8 से 9 बजे के बीच में आप हल्का मॉडरेट जो फूड है वो ले सकते हैं, और दोपहर में जब सूरज पीक पे होता है 12:30 से 1 से 1:30 बजे के बीच में आप सबसे हैवी मील ले सकते हैं, यानी कि आपको अगर सबसे भारी खाना है, पूरी छोले चने खाने हैं, तो आप दोपहर में खा सकते हैं। वहीं रात में जब सूरज ढलता है तो अग्नि, पाचक अग्नि सबसे कम होती है, तो हल्का खाना खाना है वो भी 7 से 8 बजे के बीच में। और इसके बाद 8 बजे के बाद आपको खाना नहीं खाना है, सिर्फ आप दूध ले सकते हैं। तो ये अगर आप गलती कर रहे हैं तो ये गलती तुरंत आप रोक दीजिए।
आयुर्वेद के अनुसार तीसरी सबसे बड़ी गलती है ओवर ईटिंग। पर आपको कैसे पता लगेगा कि ओवर ईटिंग आप कर बैठे हैं या कर रहे हैं? आयुर्वेद में एक रूल है, त्रिविध कुक्षी रूल, यानी कि आपके पेट के अगर हम तीन हिस्से कर दें तो एक हिस्सा सॉलिड्स के लिए होना चाहिए, यानी कि जो आप रोटी, दाल, सब्जी खा रहे हैं उनके लिए, एक हिस्सा लिक्विड के लिए जो साथ में आप मट्ठा, दही या फिर छाछ या फिर आप कोई जूस ले रहे हैं उसके लिए, और एक हिस्सा जो बचा है वो हवा के लिए। तो आपको संभल के खाना है इन तीनों हिस्सों के लिए, सॉलिड, लिक्विड और गैस के लिए आपको अपने पेट में जगह छोड़नी है। तो ये रूल अक्सर फॉलो नहीं करते हैं, तो ओवर ईटिंग आप बिल्कुल ना करें आयुर्वेद अनुसार। चौथी गलती अक्सर हम सभी ने की होगी और करते भी होंगे, अक्सर ही आप खाना खाने के बाद मीठा खाना ज़रूर पसंद करते हैं। पर क्या आपको पता है आयुर्वेद अनुसार खाना खाने के बाद मीठा खाना बिल्कुल निषेध है, यानी कि कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, गलत है। क्योंकि खाना खाने के तुरंत बाद नेचुरली शरीर में कफ दोष का इंक्रीज होता है और वो नेचुरल है। पर अगर हम उसके ऊपर मीठा खा लेंगे तो कफ दोष प्रकोपित हो जाएगा, यानी कि वो बढ़ जाएगा और खाने का पाचन रोक देगा और आपके डाइजेशन को भी स्लो कर देगा। तो आयुर्वेद में मीठा खाने के लिए कब बताया गया है? खाना खाने से पहले। तो खाना खाने से पहले आपकी खीर या मीठी दही आप खा सकते हैं या गुड़ आप खा सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपकी वात जो खाना खाने से पहले बढ़ी होती है वो भी शमन होगी और आप मीठे को भी इंजॉय कर सकते हैं। तो मीठा अगर आपको खाना है तो खाना खाने से पहले आप मीठा खाइए। आयुर्वेद में षड रस का पालन आपको करना है, यानी कि मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय। इस सीक्वेंस से आपको खाना खाना है। सबसे पहले मधुर, अम्ल, फिर लवण, फिर कटु, तिक्त और कषाय। ये है रूल आयुर्वेद का। पांचवी और लास्ट जो मिस्टेक है, अक्सर वो लोग करते हैं जो खाना खाने के शौकीन होते हैं, चटोरे होते हैं और उनके मुंह में बहुत स्वाद भरा होता है। तो दो गलतियां हैं, एक होता है अध्यशन और एक होता है अजीर्णशन। अध्यशन मतलब आपको भूख नहीं लग रही है, आपके खाने का भी टाइम नहीं है, पर आपने देखा बहुत कुछ अच्छा दिख रहा है खाने के लिए और खा लिया। तो बिना भूख लगे आपने खाना खा लिया, इससे आपका मेटाबॉलिज्म स्लो होता है, आम बनता है शरीर में, आम दोष बनता है, टॉक्सिन्स उत्पन्न होते हैं और हजारों बीमारियां आपके शरीर में घर कर जाती हैं। दूसरा यानी कि अजीर्णशन, आपने खाना खाया, खाना पचा नहीं आपका, या फिर आपको पहले से ही इंडाइजेशन की समस्या है, खाना आपका पचा नहीं, अजीर्ण है खाना, जीर्ण नहीं हुआ है, यानी कि पचा नहीं है भोजन, पर फिर भी आपने दोबारा से खाना खा लिया, ये भी जो क्या करेगा, आपके दोष को उत्पन्न करेगा, कफ दोष को बढ़ाएगा, उससे आम दोष बनेगा और शरीर में टॉक्सिन्स को उत्पन्न करेगा। तो ये सारी गलतियां अगर आप कर रहे हैं लगातार बार बार, जानबूझकर भी और अनजाने में भी। तो अभी से ही इन गलतियों को अवॉइड करना आप शुरू करें अगर चाहते हैं आप अपना हेल्थी लाइफस्टाइल। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए and thanks for watching my video.